तो बच्चों अब करेंगे हम ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन, और ये भी काफ़ी इजी है, डरावना सा लग रहा होगा आपको, पर है काफ़ी इजी। तो देखते हैं, if A B C are in continued proportion, तो आपको पता है बच्चों A upon B equals to B upon C, तीन ही है कंटिन्यू में तो बी भी होगा, राइट। तो देखिए इक्वल्स टू मैं एक करता हूँ इन दोनों को इक्वल्स टू रख देता हूँ एक के कांस्टेंट के। तो देखिए A upon B equals to K and B upon C equals to K, right. तो देखिए बी इधर मैं राइट में इसको शिफ्ट करूंगा तो A equals to B K हो जाएगा और बी कितना हो जाएगा बच्चों सी के, ठीक है। देखिए ए बी के हो गया और बी क्या हो गया मेरे पास सी के। अच्छा अगर बच्चों यही बी मैं इस पे पुट कर दूं तो ए एक और कुछ बन सकता है, देखो कुछ इसमें चेंजेस आ जाएंगे। तो देखो अगर यही बी की वैल्यू अगर मैं यहाँ पे रखता हूँ तो ये हो जाएगा ए इक्वल्स टू बी की वैल्यू क्या है बच्चों सी के, यहाँ पे रख देता हूँ सी के और यहाँ पे के तो है ही। तो देखो ए की वैल्यू कुछ चेंज हो गई, वो हो गई बच्चों के स्क्वायर सी। तो देखिए ए की वैल्यू होगी के स्क्वायर सी और बी की वैल्यू तो मेरे पे है ही सी के। अब बच्चों कुछ नहीं करना, यहाँ पे ए और बी की वैल्यू पुट करता हूँ लेफ्ट में राइट में, दोनों को प्रूफ करते हैं। चलो पहले लेफ्ट हैंड साइड को सॉल्व करते हैं। तो बच्चों देखिए अब मैं लेफ्ट हैंड साइड सॉल्व करने वाला हूँ, तो जहाँ जहाँ पे ए है वहाँ वहाँ मैं के स्क्वायर सी, तो मैं वैल्यू पुट करता हूँ अब। तो देखिए ये हो जाएगा पी ए स्क्वायर है, ए स्क्वायर की जगह मैं के स्क्वायर सी लिख दूंगा, तो ये हो जाएगा देखो बच्चों के स्क्वायर सी, ए का स्क्वायर था ये लीजिए, क्यू ए की जगह लिख दूंगा बच्चों मैं के स्क्वायर सी और बी की जगह लिख दूंगा बच्चों मैं सी के, राइट। देखिए प्लस are, अब बी स्क्वायर है, बी स्क्वायर के जगह लिख दूंगा मैं सी के का whole square whole upon P B square के जगह लिख दूंगा सी के का whole square plus Q B है बच्चों मेरे पे सी के और C as it is C, ठीक है, आर सी स्क्वायर, राइट। इतना मैंने कर लिया, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो अब देखिए बच्चों क्या क्या कॉमन है, मैं उसको कॉमन बाहर निकाल लेता हूँ, ठीक है। देखिए पहले मैं इसको फर्दर सॉल्व करता हूँ, नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। ये हो जाएगा के की पावर फोर, सी की power two plus Q K square K. आप बच्चों ध्यान से देखिए, यहाँ पे सी के है, यहाँ पे तो इनको मल्टीप्लाई करूँगा कि के का क्यूब हो जाने वाला है यहाँ पे और सी का स्क्वायर हो जाने वाला है ना, प्लस ये हो जाएगा बच्चों R C square K square, right, whole upon ये हो जाएगा बच्चों P C square K square plus ये हो जाएगा बच्चों Q C square K plus R C square, right. तो देखिए अब बच्चों क्या करता हूँ मैं, अब मैं इससे कॉमन लेता हूँ। देखिए क्या क्या कॉमन ले सकता हूँ मैं, इस, इसमें से सिर्फ के स्क्वायर यहाँ से कॉमन ले सकता हूँ और सी स्क्वायर कॉमन ले सकता हूँ। छो-, सबसे छोटा लेते हैं ना कॉमन, तो देखिए के स्क्वायर सी स्क्वायर अगर मैं यहाँ से कॉमन लूँ तो ऊपर क्या बचेगा, देखिए ऊपर बचने वाला है पी के स्क्वायर, ठीक है, plus Q K plus R. अब मैं नीचे से क्या कॉमन लूँ, नीचे से मैं लूँगा सी स्क्वायर, हाँ मैं यहाँ से नीचे से मैं सिर्फ, अ, सी स्क्वायर ही ले सकता हूँ, राइट। तो देखिए सी स्क्वायर ही मैं नीचे से कॉमन ले सकता हूँ, तो मैं अब इसमें नीचे से सी स्क्वायर कॉमन ले लेता हूँ, ठीक है। तो ये हो जाएगा सी स्क्वायर, तो ये हो जाएगा बच्चों P K square plus Q, K plus, R, right. देखिए पूरा का पूरा कट रहा है, वाओ ये भी कट गया, अरे क्या बात है, के स्क्वायर आ गया लेफ्ट हैंड में। अब राइट हैंड में सॉल्व करते हैं, ठीक है। अब राइट हैंड में क्या है बच्चों देख लेते हैं। राइट हैंड में मुझे ए अपॉन सी दे रखा है, राइट। अब मैं राइट हैंड में ए अपॉन सी है, अब राइट हैंड साइड सॉल्व करता हूँ, वो है ए अपॉन सी, ठीक है। अब मुझे इसको सॉल्व करना है। देखिए ए के जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, के स्क्वायर सी, सी के जगह क्या लिख सकता हूँ, सी लिख सकता हूँ। तो ये कट के क्या आ गया बच्चों, के स्क्वायर। देखिए left hand side K square है, राइट हैंड साइड कितने इजीली के स्क्वायर आ गया। तो मैं बोल सकता हूँ left hand side equals to right hand side, hence proved.